velocity of flow of water in a horizontal pipe is 10 meter per second find the velocity head of water पहले velocity head समझ ले यह रही Bernoulli equation Bernoulli equation को सब जगे हैं हम लोगों ने रोजी से डिवाइद कर लिया मान लीजिए तो रोजी रोजी उड़ गया रो रो उड़ गया यहां कुछ नहीं उड़ा पी डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ वाइड टू जी यह रोज़ाएगा केवल H और यह रोज़ाएगा एक नया कॉंस्टेंट के यह से भी कॉंस्टेंट लिख सकते थे तो देखे इसमें यह वाला है ग्रेविटेशनल हेड क्योंकि ये रोजियत से आया है हामें जो निकालना है वो ये वाला है वेलोसिटी हेड और ये भी जान लीजे ये होता है प्रेशर हेड ठीक है प्रेशर हेड वेलोसिटी हेड ग्रेविटेशनल हेड अब प्रेशर हेड निकालना है यानि की वी स्क्वेर बाई तू जी हम से पूछा गया है ठीक है बाई वेलोसिटी कह रहा है टेन मीटर पर सेचंड है तो 10 into 10 V velocity होता है यहां पर और G बोल रहा है 10 ले लो क्या सवाल है यार pressure head, velocity head और gravitational head आप अगर अच्छे से जानते थे तो फिर कोई दिक्कत नहीं है 10 divided by 2 हो जाएगा 5 लेकिन याद रखेगा इन सब की unit जो होती है वो meter में होती है 5 meter है आपकी book 5.00 meter पसंद कर रही है मैंने भी वही लिख लिया this question is done now